नमस्कार दोस्तों, englishwithdk में आप सभी का स्वागत है। हम पढ़ रहे थे कक्षा बारह फ्लेमिंगो बुक का सेकंड चैप्टर, जिसके दो भाग हमने पूरे कर लिए थे। जिसके पहले भाग में हमने साहिब की कहानी को पढ़ा था, दूसरे भाग में हमने मुकेश की कहानी को पढ़ा था और आज के इस पार्ट थर्ड के अंदर हम सविता की कहानी को पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं सविता की कहानी को। Savita, a young girl in a drab pink dress sits alongside an elderly woman. Savita एक युवा लड़की है जिन्होंने हल्के पिंक कलर की ड्रेस पहन रखी है। सीट्स अलोंगसाइड, जो बगल में बैठी हुई है एक बड़ी महिला के। सोल्डरिंग पीसेज ऑफ ग्लास, जो ग्लास के टुकड़ों को जोड़ रही है, सोल्डरिंग कर रही है। एज हर हैंड्स, जैसे कि उस उसके हाथ जो है move mechanically like the tongs of a machine, उसके हाथ ऐसे चल रहे हैं, मशीनीकृत रूप से उसके हाथ चल रहे हैं जैसे कि कोई मशीन के चिमटे हों, यानी जैसे मशीन के उपकरण काम करते हैं वैसे उनके हाथ जो हैं वो बहुत ही अच्छे तरीके से जो जोड़ने का जो काम है वो कर रहे हैं। I wonder, मुझे आश्चर्य हुआ, if she knows, यदि ये जानेगी, the sanctity of the bangles, sanctity यानी पवित्रता, कि इन चूड़ियों की पवित्रता के बारे में जब इस बच्चे को पता चलेगा। She help makes, she helps make, जो मदद कर रही है इनको बनाने में। It symbolise, ये संकेत है, ये सिंबल है, एन इंडियन वुमेन सुहाग, यानी चूड़ियाँ जो है वो भारतीय महिलाओं के सुहाग की निशानी के रूप में मानी जाती है। और अभी इस बच्चे को शायद ये पता नहीं होगा, और जब ये बच्ची इस बात को समझेगी तो ये बता रहे हैं ऑस्पिशियसनेस, उसकी जो पवित्रता जो है इन मैरिज, मैरिज के अंदर। It will dawn on her suddenly one day when her head is draped with a red veil. और एक दिन it will dawn on her, ये एक दिन उनके ऊपर आ जाएगी सडनली, अचानक से, यानी ये चूड़ियाँ जो है उनके हाथों में आ जाएगी अचानक से एक दिन। वैन, जब, हर हेड is ड्रैप्ड, जब उसका सिर जो है वो ढका जाएगा, विद ए रेड वेल, एक लाल घूंघट से। हर हैंड्स डाइड, उसके हाथ रंगे जाएंगे, रेड लाल, विथ हीना मेहंदी के साथ, and red bangles rolled on to her wrist, और उसकी जो कलाई जो है उसके अंदर लाल कलर की चूड़ियाँ जो है वो पहनी पह, पहना दी जाएगी। यानी लेखिका बता रही है कि ये छोटी सी जो बच्ची जो चूड़ियाँ बना रही है, शायद इसको पता ही नहीं होगा कि एक दिन ऐसा आएगा जब ये दुल्हन बनेगी तो इसके हाथों में ये चूड़ियाँ आ जाएंगी जो भारतीय महिलाओं के सुहाग की एक निशानी के रूप में है। She will then become a bride, और फिर ये लड़की जो है वो ब्राइड बन जाएगी, दुल्हन बन जाएगी। लाइक द ओल्ड वुमेन, उस बूढ़ी महीना, महिला की तरह, बिसाइड इज, बिसाइड जो बगल में बैठी हुई है हर उसके, हु बिकम जो बनी थी, one many many years ago, जो बहुत साल पहले जो बूढ़ी महिला दुल्हन बनी थी, उसी प्रकार से ये बच्ची भी एक दिन दुल्हन बन जाएगी। सी स्टिल्स हैज़ बैंगल्स, यानी बूढ़ी महिला जो है उसके हाथों में अभी भी बैंगल्स हैं, अभी भी चूड़ियाँ हैं, ऑन हर रिस्ट, उसकी कलाई के अंदर, but no light in her eyes, लेकिन उसकी आँखों में कोई प्रकाश नहीं है। यहाँ पर लाइट का मतलब जो है वो होप से है, उसकी आँखों में किसी भी प्रकार की कोई चमक नहीं है, कोई खुशी नहीं है, जबकि उसके हाथों में बैंगल्स है। एक वक्त सेर भर खाना भी नहीं खाया। सी सेज, उसने कहा कि उसने एक वक्त सेर भर, सेर जो है वो एक मेजरमेंट है पुराने ज़माने की, कि उसने एक वक्त जो है वो सेर भर खाना जो है वो भी पूर्ण रूप से नहीं खाया है। उस महिला ने कहा, in a voice drained of joy, ऐसी आवाज़ जिसके अंदर जॉय की कमी थी। She has not enjoyed even one full meal in her life entire life time, कि उसने अपने पूरे जीवन के अंदर जो है वो भरपेट भोजन भी जो है वो नहीं किया है। That is that she has reaped, और ये वही चीज़ है जो उसने काटी है, यानी जो कुछ उन्होंने अपने जीवन के अंदर बोया था उसका ये परिणाम है कि उसने अपने पूरे जीवन के अंदर इतनी मेहनत करने के बावजूद भी उन्होंने कभी भी भरपेट खाना जो है वो नहीं खाया। हर हस्बैंड और उसके पति, एन ओल्ड मैन जो एक बूढ़े आदमी हैं, विद ए फॉलोइंग बियर्ड्स जिसकी बड़ी हुई दाढ़ियाँ हैं, सेज उसने कहा, I know nothing except bangles, कि मैं बैंगल्स के अलावा कुछ भी नहीं जानता हूँ। ऑल आई हैव डन, जो कुछ भी मैंने किया है, इज़ मेक ए हाउस, मैंने एक घर बनाया है, फॉर द फैमिली, परिवार के लिए, टू लिव इन, रहने के लिए। हियरिंग हिम, उसको सुनने के बाद, वन वंडर वन वंडर्स कि इफ़ ही हैज़ अचीव्ड, मुझे आश्चर्य हुआ कि वो जो है उसने अचीव किया है घर बनाने की जो सिस्टम है उसको, what many have failed in their life time. यानी लेखिका बता रही है कि उस व्यक्ति ने अपने पूरे जीवन में केवल एक अचीवमेंट तो प्राप्त की है कि उसने अपना रहने का घर बना लिया है, जबकि बहुत सारे जो लोग हैं वो इस अचीवमेंट में भी फेल हो जाते हैं अपने पूरे जीवन के अंदर, यानी अपने पूरे जीवन की मेहनत से वो अपना एक घर नहीं बना सकते, ऐसा वो कह रही है। She has a roof over his head, उसके सिर के ऊपर कम से कम एक छत तो है। The cry of not having money, कि इस बात का रोना रोना कि इस व्यवसाय के अंदर पैसे नहीं है। Do anything except carry on the business of making bangles. Do anything except यानी केवल चिल्लाने के अलावा और कुछ नहीं करना और इस जो बैंगल बनाने का जो बिजनेस है ये जारी रखना। Not even enough to eat, और ये कहना कि इसमें तो खाने के लिए ही नहीं है। रिंगिंग इन एवरी हाउस, तो ये जो घंटी जो है, ये रोना जो है वो प्रत्येक घर में बज रहा है कि ये जो हम काम कर रहे हैं इसमें हमें खाने के लिए पर्याप्त मात्रा में कुछ भी नहीं मिलता है, यानी इसमें ज़्यादा प्रॉफिट नहीं है। ये हर घर के अंदर ये रोना जो है वो रोया जाता है। The young man echo the lament of their elders, और जो युवा लोग जो हैं वो अपने बड़े बुजुर्ग जो है अपने माता पिता का जो लेमेंट कर रहे हैं, उनका विलाप कर रहे हैं कि जो उन्होंने जो है हमारे लिए कुछ ही नहीं किया। Little has moved with time, कुछ तो बदला है समय के साथ। इट सीम्स, ऐसा प्रतीत होता है। इन फिरोजाबाद, फिरोजाबाद के अंदर। Years of mind numbing toil have killed all initiative and the ability of dream, कि वर्षों की जो मन को थका देने वाली जो टोयल है, जो हार्ड वर्क है, उसने लोगों के अंदर की जो इनिशिएटिव जो, जो था, जो पहल, जो किसी चीज़ को सुधार करने की जो पहल होती है, उसको उन्होंने किल कर दिया है, ख़त्म कर दिया है। And the ability of dream, यानी लोगों को सपना देखने की जो क्षमता जो है उसको भी इस मेहनत ने ख़त्म कर दिया है। Why not organise yourself into a cooperative, तो लेखिका कह रही है कि लेखिका ने पूछा कि तुम अपने आप को एक संगठन, कोऑपरेटिव संगठन के रूप में, सोसाइटी के रूप में क्यों ऑर्गेनाइज नहीं कर लेते, संगठित नहीं कर लेते। I ask a group of young man, मैंने एक युवा लोगों के ग्रुप से पूछा, man who have fallen into a vicious circle, जो गिर गए थे, जिनको जकड़ लिया था, ए द विशियस सर्किल, विशियस यानी कुचक्कर, कुचक्कर ऑफ मिडल मैन, बिचौलियों के, यानी ऐसे लोग जिनको बिचौलियों के चक्कर में जो फंस गए थे, उनको लेखिका ने कहा कि तुम अपना खुद का कोई संगठन क्यों नहीं बना लेते। हु ट्रैप्ड देयर फादर्स, और ये जो मिडिल मैन जो थे, बिचौलिए जो थे, इन्होंने इनके पिताओं को भी पकड़ा था, एंड फोर फादर्स, और उनके पूर्वजों को भी, यानी यहाँ पर पीढ़ियाँ दर पीढ़ियाँ जो है वो इसी काम में और बिचौलियों के चक्कर में फंसी हुई है। तो इसका संकेत यहाँ लेखक कर रही है। Even if we get organised, यदि हम ऑर्गेनाइज हो भी जाते हैं, वी आर द वंस, तो हम वो होंगे, who will be हलेड अप, जिनको कि घसीटा जाएगा बाय द पुलिस, यानी यदि हम संगठन बना लेंगे तो पुलिस हमें जो है वो घसीट के ले जाएगी, हमें जो है वो अरेस्ट कर लेगी, बीटन हमें पीटेगी, and dragged to the jail, और जेल में डाल देगी, फॉर डूइंग समथिंग इलीगल, कुछ गैर कानूनी करने के जुर्म में जो है वो हमें फर्जी केस लगा करके जो है वो जेल में डाल देगी, ऐसा उन लोगों का कहना है। दे से उन्होंने कहा, there is no leader among them, कि उनके बीच में कोई लीडर नहीं है। No one who could help them see things differently, और ना ही कोई ऐसा व्यक्ति है जो उन चीज़ों को अलग तरीके से देख सके। Their fathers are as tired as they are, उनके पिता जो हैं वो इतने थके हुए हैं जितने कि वो खुद थके हुए हैं। दे टॉक एंडलेसली, वो बातें करते हैं कभी न ख़त्म ख़त्म होने वाली। In a spiral that moves from poverty to apathy to greed and injustice, यानी वो एक ऐसे चक्कर में फंसे हुए हैं, ऐसी सिचुएशन में फंसे हुए हैं कि जो एक चक्कर चलता रहता है स्प्रिल के रूप में, यानी गोल घूमता रहता है। और वो चीज़ क्या है कि सबसे पहले गरीबी, गरीबी जो है उससे फिर एफेथी जो है वो आती है। एफेथी का मतलब होता है उदास उदासीनता, और उससे ग्रीड, और ग्रीड से यानी लालच, और लालच से इनजस्टिस, अन्याय की तरफ। तो ये जो चक्कर है, इसी चक्कर के अंदर वो पिसते रहते हैं। लिसनिंग टू देम, उनको सुनने के बाद, I see two distant worlds, मैंने दो अलग अलग, डिस्टेंट यानी अलग अलग, दो मुझे दो अलग अलग संसार जो है वो दिखाई दिए। One of the family caught in the web of poverty, एक तो वो परिवार है जो पॉवर्टी का जो जाला जो है उसके अंदर आ, पकड़े हुए हैं, यानी जिस जो गरीबी में जी रहे हैं, अपना गरीबी के जो जाल है उसमें जकड़े हुए हैं। Burdened by the stigma of caste in which they are born, और उनके ऊपर बर्डन है, उनके ऊपर जो है थोप दिया गया है द स्टिग्मा, दाग ऑफ कास्ट, कास्ट का जिसके अंदर उनका जन्म हुआ है। The other a vicious circle, और दूसरा जो है वो कुचक्कर है ऑफ द साहूकार्स, और दूसरी तरफ दो वर्ल्ड हो गए, एक तरफ तो है जो लोग गरीबी से त्रस्त हैं और दूसरी तरफ वो लोग हैं जो साहूकारों के जाल में फंसे हुए हैं, मिडिल मैन के जो है साहूकारों या जो बिचौलियों के बीच में जो है फंसे हुए हैं। और द पुलिस मैन है, द कीपर्स हैं, कीपर्स ऑफ लॉ यानी पुलिस वाले ही हैं, द ब्यूरोक्रेट्स जो अफसरशाही जो हैं, एंड द पॉलिटिशियंस जो पॉलिटिकल लोग जो हैं, टुगेदर दे हैव इम्पोज्ड, साथ साथ जो है उनको थोप दिया गया है the baggage on the child, और ये जो चीज़ है ये इसके साथ साथ जो है बच्चों पर भी थोप दी जाती है। That he can not put down, और जिनको ये बच्चे जो है कभी भी नीचे नहीं उतार पाते हैं, यानी इस बर्डन को कभी बच्चे कम कर ही नहीं पाते हैं। क्यों नहीं कम कर, कर पाते हैं? बिफोर ही इज़ अवेयर, कि जब वो अवेयर होते हैं, जब वो जागरूक होते हैं, उससे पहले ही ही एक्सेप्ट इट नेचुरली, तो वे इसको प्राकृतिक रूप से यानी प्राकृतिक की चीज़ मान करके इसको स्वीकार कर लेते हैं। एज इज़ फादर, जैसे कि उनके पिताओं ने स्वीकार किया था, तो वे भी इसको जो है वो हैबिचुअल हो जाते हैं, वे इसके आदी हो जाते हैं। टू डू एनीथिंग, कुछ भी करना, else would mean to dare, यानी चूड़ियाँ बनाने के अलावा कुछ भी करने का मतलब है मीन टू डेयर, साहस करना। यानी यहाँ पर जो है वो कोई लीक से हटके काम करने का मतलब सीधा सा है साहस। And daring is not part of his growing up, और जब उनको ग्रो किया जाता है, जब उनको परवरिश की जाती है, तो साहस करना जो है उनको सिखाया नहीं जाता, ये उनकी परवरिश का पार्ट नहीं है। When I sense a flash of it in Mukesh, जब मैं ये जो मुकेश के अंदर इस प्रकार की डेयरिंग की जो फ्लैश देखती हूँ, लाइट देखती हूँ, एक चिंगारी देखती हूँ, I am cheered, तो मैं खुश हो जाती हूँ। I want to be a motor mechanic, और वो क्या कहता है कि मैं मोटर मैकेनिक बनना चाहता हूँ। ही रिपीट्स, वो दोहराता है। ही विल गो, वो जाएगा to a garage and learn, कि वो गैरेज में जाएगा और वहाँ पर जो है वो मोटर मैकेनिक का काम सीखेगा। But the garage is a long way, लेकिन गैरेज का रास्ता बहुत लंबा है, फ्रॉम हिज हाउस, उसके घर से। तो देखो यहाँ पर जो डिस्टेंस का मतलब जो है सिचुएशंस हैं, उनके जो बैड कंडीशंस है उनको बताया गया। ये नहीं है कि उनके घर से वास्तव में गैरेज जो है वो ज़्यादा दूर है। दूरी का मतलब यहाँ पे जो बीच के जो बाधाएं हैं उनको दिखाया गया है। I will walk, मैं चलूँगा। ही इंसिस्ट, वो जिद करता है। Do you also dream flying a plane, क्या तुम जहाज़ उड़ाने के भी सपने देखते हो? ही इज़ सडनली साइलेंट, वो अचानक से चुप हो गया। नो, नहीं, ही सेज, उसने कहा, staring at the ground, ground को घूरते हुए, ग्राउंड को घूरते हुए उसने कहा, इन हिज स्मॉल मर्मर, और उसकी जो ये छोटी सी जो बुदबुदाहट जो थी, देयर इज़ एन एम्ब्रेसमेंट, उसमें शर्मिंदा होने का एहसास था, that has not yet turn into regret, जो अभी तक पछतावे के अंदर नहीं कन्वर्ट हुआ था। He is content to dream of cars, उस वो संतुष्ट था कार के सपने देख देख करके, दैट ही सीज, जिन्हें वो देखता है, उन कारों को देखता है, hurtling down the streets of his town, अपनी जो शहर की जो गलियां जो है वहाँ पर तेज़ी से दौड़ते हुए उन कारों को देखता देखता है, तो उसी चीज़ का जो सपना लेता है और उसमें वो संतुष्ट भी है।
Few aeroplanes fly over Firozabad. Firozabad शहर जो है वहाँ पर न के बराबर जो है वो एरोप्लेन्स उड़ती है, इसलिए वो सपने भी जो है वो वाजिब ही देख रहे हैं, कोई बड़ा सपना नहीं है। लेकिन इस लेसन के अंदर लेखिका ने हमें बताया कि किस प्रकार से जो बिचौलिए, गरीबी, ये सारी जो चीज़ें मिल कर के जो अच्छी परवरिश न होने से बच्चों का जो जीवन जो है वो किस प्रकार से जिन बच्चों के जीवन में स्प्रिंग आना चाहिए था, बसंत आना चाहिए था, वो जो है वो लॉस्ट हो जाता है, खो जाता है। तो इसके साथ ही ये लेसन हमारा यहीं पे कंप्लीट हुआ। धन्यवाद।